यह दिख रहे हैं नो प्रेशन कोई दिखत तो नहीं है एक बार पुन हो आपका स्वागत है आज हम लोगोंने यहाँ पर नियुमेरिकल प्रेशन लिए है जो की फिजिक्ति सेकिंड बुक से है और काफी महत्वपूण प्रेशन यह है सभी के सभी प्रेशन जो है काफी महत् 1.5 A धारा लेने पर उसका विवांतर 1.8 V तथा 1.0 A धारा लेने पर विवांतर 1.6 बोर्ट हो जाता है सेल का आंत्रिक परतिरो तथा विद्दुद भागवल ग्याद कीजिए दूसरा प्रेशन है है हाइड्रोजन प्रमाणों में एलेक्ट्रोन 5.3 x 10 to the power minus 11 meter तिर्जा की 2.3 x 10 to the power 4 meter per second की चाल से गति कर रहा है एलेक्ट्रोन के घुनन का चुमख्या आकून ग्याद कीजिए नेक्स्ट है 10 cm तिर्जा तथा 50 फेरों वाली एक बृताकार कुंडली अपने उर्द्वाधर ब्यास के परिता है 20 milli tesla ये क्या चीज है milli tesla के सम चुमख्या चेत्र में 50 radian 30 second की चाल से घूम रही है तो ग्याद कीजिए तीन चीज़े पूची गई है आपर ठीक है तीन नमबर गई प्रश्णों का एक एक नमबर आपको प्रश्ण चुमख्या फ्लक्स का अधिकतम मान प्रेरिद विदुद भागबल का सिखर माने सिखार हो गया सिखर माने क्या है सिखर माने सो correction कर लेंगे और प्रेरिद value है वो MPR में है और T की value second में इसमें स्वप्रेरिद विदुद भागबल 10 mili volt फिर से क्या है 10 mili volt हो तो प्रेरख गुणां ग्याद कीजिए इसके अलावा ये कहरा T equals to 2 second पर प्रेरख में संचितुर्जा ग्याद कीजिए जो हमने प्रेरख लगा रखा है या कुंडिली ल 9 voltage को बाइस सो बोल्ट से 220 volt करता है प्रात्मिक कुंडली में 5000 फेरे हैं ट्रांसपर्मर की चमता 90 परशेंट निर्कत सकती 8 kilowatt है तो गढ़ना कीजिए दृतिया कुंडली में फेरों की संक्या और ये है ये निवेसी सकती होगी क्या होगी निवेसी सकती है इन्पुट में क आवर्तियावर्ति स्रोथ से जुड़ा है स्रोथ की आवर्ति 50 हर्ज होगी ठीक है लेंप को जलाने के लिए किस प्रेरक तत्व की चोब कुंडली लगानी होगी तो हम सीधे आ जाते हैं पहले प्रेशन पे और अब हम विर्कुल भी टाइम इसमें अपना नहीं और सीधे स्वाल करें पहला प्रेशन क्या है हमारा एक सेल में 0.5 अम्प्यार दारा लेने पर उसका विवानतर 1.8 और 1.0 अम्प्यार लेने पर विवानतर 1.6 बोड हो जाथा आंत्रिक पर्थरोद और विदुद्वागवल आको क्या करना है याद करना है तो आएं फ्री स स्पेस में आते हैं यह वाला स्पेस यूज कर लेते हैं क्वेशन याद हो गया नहीं तो लिख लीजिएगा और याद कर लीजिएगा हमार पास दो कंडिशन दी गई है पहली कंडिशन दी गई है आई वन इक्वाल्स तो 0.0.5 इस पे कितना गोल्टेज है 1.8 वोल्ट किलर है पहली कंडिशन है आई टू इक्वाल्स तू इस 0.5 था 1.0 एंपियर इस पे कितना देता 1.6 वोल्ट यह दो कंडिशन दे रहा है परिपतत कैसा होता है परिपत में यहां एक एक्षेशन रजिस्टेंश chociaż यहां पर positive negative और यह इसका internal क्या होगा प्रिद्रोध होगा पता है न दो condition दी गया, पहली condition दी गया और दूसरी condition दी गया, अगर आप इसमें fundamentally समझेंगे, तो क्या होता हमार पा formula, हमार पे formula होता है E equals to IR plus IR समझ भार है, सिद्धी सी बात है फटाफट करें, IR इसमें धारा I flow कर रही है और इसमें भी धारा कितनी flow करेगी I flow कर, यह होता है formula, लेकिन इसको हम कहेंगे V, क्या कहेंगे, V सही है, तो हम पे E नहीं दिया है, और R नहीं दिया है कोई दिक्कत भी हम दो equation बनाएंगे, कितनी equation बनाएंगे फटाफट बनाते हैं, तो यह even, sorry, condition क्योंकि cell एक ही है न, cell क्या है A की cell है, तो जो E रहेगा, वो दोनों बार क्या रहेगा same रहेगा, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा पिटा, V, 1.8 प्लस, धारा कितनी देर की 0.5 और R, किलर है second condition के लिए E equals to 1.6 plus 1.0 R, right, अब दोनों value same है, equation number 1 equation number 2, आप इन दोनों plus 0.R is equals to 1.6 plus 1R, किलर है अब इसको आप solve करेंगे solve करना आता है इसको इधर लिए, इसको इधर ले जाएगे यह कुल मिला के 0.2 equals to 0.5 R बचेगा, calculation कर लिजिएगा किदर आएगा 0.2 और यह बच गया R equals to क्या जाएगा, 0.2 upon 0.5 और यह point हट जाएगा तो कितना हो जाएगा, 2 upon 5 इसको हम क्या कहते, 0.4 और ओम हो गया, यह R की value मिल गई किसकी value मिल गई, मिल गई अब हमें E की value जाएगा, किसी भी एक equation में रख दीजी, इसमें रख दीजी, इसमें रख दीजी तो E equals to क्या हो जाएगा तो 0.2 आएगा, कितना आएगा और इसको आप add करेंगे, तो 1.8 और प्लस यह तो कितना हो जाएगा 2 वोल्ट, कितना हो जाएगा 2 वोल्ट, तो यह विद्दवागवल हो गया, right कोई problem तो नहीं है, समझ में आगे है अच्छे से समझ में आगे तो पहला question solve हो गया है quit करते हैं इसको, चलिए फटाफट दूसरा press में देख लेते हैं अब हम समय विर्कुल भी वरबाद नहीं करेंगे hydrogen प्रमाणों में electron 5.3 into 10 to the power minus 11 meter तिर्जाकी कच्छा में 2 point, थोड़े इन values को आप लिख के रखें, कृष्णा वो कहा है वो वाला, वो हाँ पर रखा है क्या हाँ, उसको ले के आज साथ में क्योंकि कभी हम क्या कर रहें, ये value क्या कर जा रहें भूल जा रहें, और सही है न आप लोग है तो लिख लो, मुझे value ची होगी एक परमाणू में electron Q.A. निकिए आपने value, क्या है, क्या चीज है वो भी पता है? तो जो प्रेशन है, उस प्रेशन में हमें क्या दिया है? एक watching है, इलेक्ट रओन है R, R दिया है, R कितना दिया है, 5.3 into 10 to the power minus 11 meter, के लिए रहे, एक तो यह दिया है, इसकी चाल दे रखी है, जब electron घूम रहा है, तो उस time पे उसकी चाल दे रखी है, V equals to 3.2 into 10 to the power 4 meter, पास एक नहीं दे रखी है, 2.3, ठिक उल्टा हो गए, यही मैंने का था, याद रखना है न, 2.3, तो इसको मिटा देते हैं, और यहाँ पे हम लोग लेते हैं, 2.3, कितना लिखते हैं, 2.3, अब आप इसके बाद आप बताएंगे, किलर है, कि वहले दो चीजे ही हमें चाहिए, सही है न, तो यह given है, हमें निकालना का है, हमें चाहिए M, क्या चाहिए M, M means, चुम्मकि यह आगूर, है कोई फॉर्मुला आप पर याद, फटाफट बताएं, अगर याद है तो अच्छा है, मैं concept के साथ बता रहू, किसके साथ, concept, जब यह घूमता है, तो current क्या करता है, current, current की value क्या होती, देखे, I is equal to E upon T, समझ मारा, यह अलग सा है आपके लिए, अगर यह आ पाई आर अपाउन, वी, वी मिन्स, स्पीड, जब इसको आप सॉल्ब करेंगे, तो I is equal to E, V upon 2, पाई क्या हो जाएगा, R, अब देखे, M is equal to I, A, क्या होता है, I, A, I की value क्या है, E, V upon 2, पाई आर, इंट ए की value, पाई आर, इसक्वायर, एकर से, एकर से, एकर से, एकर से, आगे समझ में, fundamentally भी बता है, अब आपको, सारी चीजें given है, M is equal to क्या हो जाएगा, E का value, 1.6 into 10 to the power, minus 19, into V का value, दिया है, 2.3 into 10 to the power, 4, into 5.3 into 10 to the power, minus 11, clear है, अब मैं आगे solve नहीं करूँगा, solve आप खुद कर ले, यह multiple बहुत easy है, इसका, इसका multiple करना है, 10 to the power देख लीजिएगा, यह minus और यह भी minus, तो minus 30 हो गया, यह 4 हो गया, minus का 26 हो जाएगा, और इसका आप multiple कर लेंगे, clear है, जो भी आएगा, last में, मात्रक जरूर लिख लेना, ampere meter square, क्या लिख लेना, ampere meter square, यह तो नहीं है, चलिए, आगे बढ़ते हैं, यह अपने पास रखो बेटा, यह side मत रखो, वैसे याद हो जाता है, फिर भी, 10 cm, 30 अथा, 50 स्फेरों वाली, एक बिरताकार कुंडिली, अपने, उर्दोहादर ब्यास के परिता है, 20 mm tesla के सम चुमक्या चेत्र में, 50 radian, 32 की चाल उससे related है, killer है, सबसे पहले क्या-क्या दिया है आपके पास, आपके पास क्या दिया है, कुंडिली दी गई, क्या दी गई, कुंडिली में फेरों की संक्या दी गई है, क्या दी गई है, 10 equals to 50 दी गई है, विर्कुल सही है, इसके अलावा, और क्या दिया गया है, उसकी तिर दी गई है 50 radian per second सही है और एक B भी आपके पास दिया गया है 20 milli tesla killer है पहले तो इनको आप change कर दें जिन जिनको ये change करने की जर्वत नहीं है याना n equals to 50 ही रहने वाला है r equals to इसको आप 0.1 meter लिख दें ये change होने वाला नहीं है radian per second ठीक है radian per second और B की value हो जाएगी 20 in to 10 to the power minus 3 tesla कोई problem kundali है विर्दागार क्या है kundali है उसमें pharaoh की संक्या दे रहे हैं 50 इस तरीके से है killer है हमें निकालने flux flux होता है 5 equals to BA क्या होता है यह क्या करें अधिक्तम वैसे वहां पर पढ़ते ना concept तो यहां पर cos theta भी आता है क्या आता है लेकिन हमें अधिक्तम चाहिए तो cos theta की value 1 हो जाएगी क्या हो जाएगी 1 तो किवल BA आएगा क्या आएगा BA तो 5 equals to B अब B की value quality दी है 20 in to 10 to the power minus 3 A क्या होता है पाई R square क्या होता है ओके तो यहां पर 20 इसको हम 2 into 10 to the power minus 2 लिख ले into pi 3.14 होता है into R, R की value कितनी है 0.1 का square तो finally यह कितना हो जाएगा 2 इसको चाहिए तो multiple कर ले ले यह 8 हो गया अ रहे हो रहे है यह कितना हो जाएगा 2 हो जाएगा royから है और यह कितना हो जाएगा 10 to the power minus निकल रहे किसमे निकल रहे एक फिरे में तो यह हमारे पास है एक फिरे में हमें कितने फेरों में निकालनी है 50 50 कितने में 5 equals to फिर n हो जागा n into एक फेरे में किसमें एक फेरे में जो भी value है right तो यह एक फेरे की value है तो यहां पर कितना हो जाएगा 50 into 6.28 into 10 to the power minus 4 क्लियर हो गया और multiple कर लें इसको एक point यहां पर हटा दें 5 का multiple कर लें यह कितना हो जाएगा 0 10 4.30 और 31 राइट एक बार देख ले न मैं पहुत जल्दी जल्दी कर रहा हूं किलर हो गया और 10 to the power minus क्या लिखेंगे इसको 3 किलर है या तो आप ऐसा लिख सकते हैं या थोड़ा सा और इसको अच्छा करें तो इसमें आप 3.14 into 10 to the power minus इसका फिर 2 हो जाएगा और इसका वेवर में आ जाएगा किसमें आ जाएगा वेवर में फ्लक्स मिल गया किलर है अब आपको चाहिए उसने maximum EMF भी पूछा है विद्द बागबल क्या पूछा है क्या पूछा है विद्द बागबल उसका फोड़ा भी आपको याद होना चाहिए इसको मिटा दे maximum क्या पूछा गया है विद्द बागबल किलर है तुमेंसे किसी को फॉर्मला याद है तो बता ओ उसको बोलते हैं E not क्या कहते हैं इसी कोस्ट होता N A B omega कहां से solve करते हैं phi equals to B A cos theta को solve करते हैं और यहां पर जो theta की value होती है omega t होती है omega t उसके बाद हम इसका करते है d phi upon क्या करते है dt then यह B A आता है omega आता है cos का sine हो जाता है फिर omega t हो जाता है यहां पर minus लग जाता है omega t समझ मारा न इसी सम्झा हम इसको solve करते हैं अब फेरों के संक्या N है तो मैंने N ले लिए क्या ले लिए N ले लिए अब इसने सिखर मान ही पूचा क्या पूचा है यदि यह color समंद भी देता है 1 4 into r याने 10 to the power minus 2 लिख लू अब तो पता लगी गया अर यही तो था कितना था यहां पर देखे pi r square pi की value 1 point यह है और यह r की value आपको पता है killer है b की value 20 into 10 to the power minus 3 और omega की value भी कितनी देर की फिर से 50 देर की कितनी देर की है 50 killer है कोई दिक्का तो नहीं है तो यहां पर solve करो easily इसको 1,2,3,0 हैं पहले तो कितने है इसको लिखो 5 into 2 into 5 into 3.14 into 3,0 है ना तो इनसे यह वाला minus खतम कर दो यह वाला खतम हो गया क्या बचा 10 to the power minus 2 ही बचा killer है 10 to the power minus क्या बचा 2 राइट यहां तक कोई दिक्का तो नहीं है पक्का अभी इसका multiple कर लोगे कितना हो गया 10 हो गया into क्या हो गया 5 हो गया into 3.14 हो गया into 10 to the power minus क्या हो गया 2 हो गया और फिर से यह कितना हो जागा 50 into 3 और भी तेज़ कर सकते आप लोगे तो मैं हर किसी के हिसाब से बता रहा फिर एक 0 खतम हो जाएगा फिर यह कितना हो गया 5 into 3.14 into 10 to the power minus 1 राइट अब 5 का multiple कर लो कितना हो गया 5 forger 20 0 5 और 1 यहन्या 7 point 15 राइट और into 10 to the power क्या है minus 1 है इसका आप 1 point लिख दीजिए 7 लिख दीजिए और यह कतम हो जाएगा फिर इतना volt हो जाएगा क्या हो जाएगा killer है यह क्या मिला आपको सिखर मान क्या मिला इसको बोलता है E naught शिखर मान क्या है सिखर मान अब उसने क्या पूचा है वर्ग तो कुल मिला के जो वैल्यू आरकी है न उस वैल्यू को आप 0.70 इंटू कितना है यह 1.57 इतने से मल्टिपल कर दीजिए ही RMS वैल्यू आ जाएगा समझे माय है इसको बदलते हैं लोग अंडर रूट टू है अंडर रूट टू को जब हम क्या करेंगे डिवाइट करेंगे तो 0.7 आता है राइट 70% आप जो आपके पास क्या है सिखर वैल्यू है राइट न उसका हो जाएगा प्रवाहित धारा आपके तीन नंबर फिक्स होगे द्वारा व्यक्त की जाती है यह तीन वैल्यूस थी तीनों की तीनों मेंने बता दी है अब नेक्स है एक प्रवाहित धारा आइकोल्स टू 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 प्लस फाइटी द्वारा व्यक्त की जाती है जहां आए एम्पियर में है यह यह स्वप्रेरित बिदुद भागबल 10 मिली बोल्ट हो तो प्रेरग बुणा हमें L निकालने है क्या निकालने है L चीए L है कोई आइडिया बताएं कोई आइडिया है इस क्वेशन को करने का सबसे पहले क्या गिवन क्या है क्या दिया है हमको क्या दिया है क्रेंट का मान दिया है और क्या दिया है, equation में दिया है, किसमें दिया है, equation में, देखो, दिया है, I equals to, 2 plus 5T, दिया है, सारी values दो है, किसमें दी गई है, ampere और second में, पहले तो यह दे दिया, इसके अलावा एक और value दी गई है, किसी इसकी value दी गई है, E भी दिया गया है, 10 mili volt, पता होना चाहिए न, राइट, जब I हमारे पास आगया, तो एक relation आपके दिमाग में आना चाहिए, कि I और L का relation है, यह वाला, यह पहले ही दिमाग में आना चाहिए, आप board पर इक्षा में बैठने वाले हो, आपको सारी चीज़ें पता होनी जब भी कोई question होता है, उसमें यह देखना होता है कि कितने term है, 3 है, 3 में से कितने given है, 2 given है, 3 तीसरा निकल जाएगा न, आसानी के साथ, तो निकाले, इसको हम पहले D I upon क्या करेंगे, DT, राइट, यह 0 हो जाएगा, यह 5 आजाएगा, कोई problem तो नहीं किसकी को, पक्का, त कितना हो गया, 5, राइट, रखो बहुत चोटा प्रेस्न है, तो 10 into 10 to the power minus 3 लगातार बतारो, मीली आ रहा है, वोल्ट में चेंज करतो इसको, minus L वैसे यहाँ पर minus लेने के अवशकता नहीं है, negative के वाल यही कहता है, वो उसका क्या करता है, ब्रोद करता है, जो lens का नियम हम ह राइट, और इसे भी बना सकते है, कोई दिक्कत तो नहीं है, L की value आपको मिले, और कुछ निकालना है इसमें, ये तो पहला part है, ये क्या है, पहला part, L मिल चुका है, इसकी को प्रेरक गुणांग कह रहे है, क्या कह रहे है, प्रेरक गुणांग, हमें value चाहिए, संची तो देखे, हमार पे सारी values है न, हाप भी है, L की value 2 into 10 to the power minus 3 है, और I की value ये वाली रखेंगे, 2 plus 5 into, कितने second में कह रखा है, 2 second में, question को अच्छे से पढ़ लेना, एक बार मैंने सारी question बता दिये थे, तो उसी तरीके से इसको पढ़ लेना, killer हो गया, तो 2 देरकी, कितनी दे रहा है, into, ध्यान से देखा है, ये कितना हो गया, 12, अर ये 10 हो गया, plus 2, 12 आ गया, 12, तो यही है, आपके पास value है, इसको हम लिख देंगे, 1.2 into 10 to the power minus 2, और क्या चीज़ है, उर जा, तो इतनी क्या हो जाएगी, जूल, सही है न, पक्का, तो easy है question, बलकि numerical question बहुत बढ़ क्या होता है, इसमें हमारा बहुत ज़्यदा समय बच जाता है, अगर अच्छे सा आप बाते हैं, सुमीद और कृष्णा बहुत हास रहे हैं, मजा रहा है, किसी परत्यावर्ती धारा परिपत में धारा का सिखर मान, 6 under root 2 है, परिपत में लगे, अमीटर का पार्ट क्या 1 है, एक नमबर का क्वेशन है, कितने नमबर का, एक नमबर का, I, R, M, S, इसको I not बोलते हैं, इसी क्वास्ट होता है, I not upon under root 2, अगर समझ में नहीं है, इसी का हम 0.70 I not बोलते हैं, है न, इस वाले को वहां पर यूज करो, जहां पर ये under root में नहीं है, जहां पर 2 को आपको आटने में समझ्या हो रही है, सही है न, यहां पर तो बढ़िया है, under root 2 में ही दे दिया, तो आप इसको use नहीं करेंगे, यह आपकी च्छा है, जैसे, वहां पर हमें solve कर रहे में दिकाद रहे हैं, सीधे value याद रख लो, कितना? 70, यहना 7 से multiple करना को मिला के, कोई समझ्या तो नहीं है, तो यहां पर तो 6 root 2 upon root 2, और यह cancel, और 6 ampere, यह होगा a meter का part, खीलर है, आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट है, यह बहुत पार पूछा जाता है, बहुत easy question है, जब भी board paper के जो paper बनाए जाते हैं, वो बहुत सारी चीज़स में ध्यान लेकिए, average चात्रों के लिए भी बनता है, जो लोग बहुत अच्छी पढ़ाई करते हैं, उनके लिए भी बनता है, तो हमेसा होता यह जो 50-60% paper होता है, वो average बचों के लिए बनता है, और थोड़ा सा उसके उपर का कभी-कभी, वो भी easy रहता है, कभी-कभी थोड़ा उसमें, check कर लेते हैं, आपका जो mindset है, वो किस तरीके का है, थोड़ा भूत अगर physics में घुमा फिरा दिया जाए, तो क्या आप कर पाते हैं नहीं कर पाते हैं, तो वो तमाम चीज़े रहती है, यह बहुत easy प्रशन है, एक अपचाई, अपचाई आपको पता है, step down, जो की उच्छ voltage को किसमें बतलता है, निमनी voltage में बतलता है, को बाइस सो बोल्ट से 220 बोल्ट पे लिए आया, बढ़िया हो गया, हमारे घरों के लि किया जाई प्रशन, सबसे पहले हमारे पास दिया है, इस तरीके से लिखों में सीधे, देखे, प्रात्मिक कुंडली को हम लिखते हैं, EMF को EP, क्या लिखते हैं, यह दिया है, 2200 बोल्ट, किलियर है, ES, that means secondary कुंडली में हमको कितना करना है उसको, इतना बोल्ट, प्रात्मि पहले इसी को कर लेते हैं, right, relation है EP upon, ES is equals to NP upon NS, very good, solve करें, 2200 upon 22 बोल्ट, यह cancel हो जाएगा, भाई से 10 आ रहा है, कितना रहा है, 10, लगे हाथ, time बचाओ यहाँ पे, NP, 5000 upon NS, हमें चीए, तो NS is equals to क्या हो जाएगा, यह 10 आ गया था नहीं दर से, NS is equals to हो जाएगा, 5, यह कट गया, 500, कितना हो गया बेटा, इतने 10 लगेंगे, किसमें, second वाले लगे, सही है, और पता भी होना चाहिए, कभी-कभी हमसे गलती हो जाती है, गलती क्या होती है, कि यह answer हमारा ज्यादा तो समझना है, कि जब step down होता है, तो समें फेरों की संके क्या नीचे है, कमा नीचे है, पहली चीज़ यह समझ मैं, अब दूसरा जो प्रेस ने पूछा हो दक्षिता से related है, किस से, दक्षिता, उसमें कह रखा, उसने दक्षिता दी गई है आपके पास, कितनी दी गई है, 90 क्या दी गई है, 90 परसेंट, किलर है, पहले तो 90 परसेंट को क्या लिखते है, 90 अपॉन 100, ये हो जाएगा, 9 अपॉन 10, ये वैल्यू आपके गई, किलर है, और तब हमें किसका फॉर्मला पता होने चाहिए, दक्षिता का, तो दक्षिता का जो फॉर्मला होता है, इसको हम कि आउट्पुट पावर, रॉइट, अपाउन इन्पुट पावर, क्या बूल देए, इन्पुट पावर, किलर है, सब जीस हमारे पास है, इसको, तो इसको प्विट कर देता है, यहाँ पर गदेए, इसको आलग से शॉल्प, राइट, तो क्या हो चाहिएगा, आउट्प देर की है, इंपट देर की है, आउट पुट ही देर की है, हमारे पास गिवन है आउट पुट पावर, जिसको निर्गत बोला गया, 8 किलो वाट, आप चाहें तो इसको चेंज कर सकते हैं, 8 इंटो 10 to the power 3 वाट में, वैसे जर्वत नहीं है यापे, क्योंकि कोई फरक नहीं के लिए हम क्या लिखेंगे, P, S लिख ले, सेकेंडरी, और P, N means primary, PP आगया है, यह सेकेंडरी में है, यानि की दुतियक में है, और यह किसमें, प्रात्मिक में है, प्राइमरी कोईल बोलते हैं, तो इसमें कितना है, 8 किलो वाट ही रख रहों में है, और यहाँ पर इसकी व पावर ओफ, किसकी, निवेशी, है न, जो इन्पुट वाली है, तो वो क्या हो जाएगे, 8 into 10 upon 9, solve करेंगे, आप इसको 80 upon 9, तो यह हो जाएगा, 8.8, और किलो वाट में लिखना, किसमें लिखना, किलो, यह है, इन्पुट पावर, क्या है, इन्पुट पावर, ओके, यह भी हो गया, यह निवेशी था है न, यहाँ पे, अब है एक लेंप जिसमें 15 बोल्ट पर 10 अंप्यर की धारा परवाइद की जा सकती है, बहुत बढ़ी है क्वेशन है, यह है वो क्वेशन जिसको थोड़ा सम कहते है, दिमाग वाला क्वेशन है, राइट न, क्या आवरती कितनी है, 50 हर्ज है, लेंप को जलाने के लिए किस प्रेरक की चोक उंडली लगानी होगी, इतना ही वेरका कुछ और तो नहीं है, देख लो एक बार क्वेशन में, कुछ इसकिप तो नहीं हो रहा है, पक्का, 220 बोल्ट अंप्यर निकल जाएगा, सही है, एक लेंप जिसमें पंदरा बोल्ट पर 10 अंप्यर की धार है, कितनी है, सबसे पहले हम इससे और निकाल देते हैं, क्या निकाल देते हैं, देखो यह हो जाएगा 15 upon 10 और इसको हम कहेंगे R is equal to 1.5 ओम यह R की value मिल गए, किसकी value मिल गए? सही है? अब वो क्या कह रहा है? यहाँ पे यह 220 बोल्ट के परत्यावरती सुरोज से जोड रहे हैं किसे जोड रहे है? सही है? और उस सुरोज से जब हम जोड़ेंगे तो यह क्या देगा? अब यह हम यहाँ पे क्योंकि हमें क्या भी लगाने? इसमें प्रेरक भी लगाने क्या लगाने? प्रेरक तोगा सा फिगर बना की समझाता हूँ यह लगेगा इधर बल्ब है इधर यह प्रत्यावर्थी सुरोथ है और इस तरी के से है मालो यह L है क्या है? और यह बल्ब जो है उसका रइस्टेंस होगया LR सरकिट होगया क्या होगया? कैसा सरकिट होगया? LR तो हमने पता होने जो LR सरकिट होता उसमें Z क्या होता है? यह R स्क्वाइर प्लस XL स्क्वाइर यह पर्तिबादा होती उसकी पहले हम पर्तिबादा निकालेंगे क्या निकालेंगे? क्या निकालेंगे? पर्तिबादा कैसे निकालेंगे? अब हम उसको कितने बोल्ट पे लगाएंगे? यह तो पहली condition थे न, अब हम उसको किस में लगा रहे है, 220 volt, परत्यावरती सुरूत पर तब लगा रहे है, killer है, तो यहां हम धारा निकालेंगे, वो Z कमान निकालेंगे, क्या निकालेंगे, इसी formule का use करेंगे, V equal to, याने की कितना हो जाएगा, V equals to I, Z बोलू, V कितना हो जा Z हमें क्या हो चुका है, मिल चुका है, killer है, अज जब Z मिली है तो हम इस formule का use कर लें, कर सकते हैं न, तो यह 22 equal to R, 1.5 का square और XL का square, killer है, अगर आपको हटाना है तो इसका square कर दीजिए तर, तो 22 का square is equals to 1.5 का square और XL का square, killer है, यह अबे 20 में plus रहेगा, सही है न, तो कुल मिला के XL is equals to क्या हो जाएगा, 22 square minus, यह इदर चले जाएगा, 1.5 का square, killer है, मैं एक वैसे कर रहा हूँ, इसको solve करके, 21.something something आएगा, कुछ भी आएगा, right न, 21.something आएगा, इसको कर ले न, solve करना बड़ा easy है, सही है, 22 का a plus b वाला formula लगा, a minus b, a plus b, और जो भी आएगा, फिर उसके बाद उसको कर ले न, killer है न, तो 21.something आएगा, क्योंकि यह बहुत छोटा है न, तो लगवा, इतना आएगा यह value, killer है, यह आगया, excel, क्या आगया, excel, अभी आपको method समझना है, excel, आपके पास आचुका है, उसके बाद उसने पूचा है, जोड़ा स्रोत की आवर्टी किती है, 50, हड़ जा लेंप को जलाने के लिए, किस प्रेरक, तत्वक की, चोब कुंडिली लगानी होगी, right, हमें अभी value यह उसमें, clear है न, तो किस प्रेरक तत्वक की लगानी होगी, उसके लिए क्या करना पड़ेगा, हमारे पाद एक और formula होता है, omega is equal to, क्या होता है, 2 pi f, ए, 2 pi f, और एक और relation होता है, xl is equal to omega l, यह दो relation होपे आपको काम करना है, क्या चीए, क्या चीए हमें, l चीए, तो होगा, 2 pi f, यहां पर जड़े ध्यान दो, यह जो value दी गई न, यह hertz में दी गई है, किसमें दी गई, अगर यह radian per second देगा, तो omega की value होगी, किसकी होगी, यह चीज भी चेक की जाती है, इसलिए मैंने इसको f में change कर रहे, किसमें कर दिया, तो सीधी सी बात है, xl is equal to omega l, य f, f की value की दीए, into 50 कर देंगे, अब इसको आप क्या कर लेना, solve कर लेना, कर लोगे न, किवाद solve भी तो करनी है, तो यहां पर हम समय बचाते हैं, हो जाएगा, तो यह थे अत्रिक्द बताओ, और क्या बताने है आपको, अभी समय है हमारे पास? नहीं है?